गोलियों से घायल पुश्पा हुआ तिरुपती जेल से फरा इसी कोशिश में पुलिस ने पुश्पा पर बसाई गोलियां पता चला है कि पुश्पा गंभी रूप से जखमी हुआ है शेशाचलम की जंगलों में पुश्पा को ढूणने के लिए पुलिस ने एक स्पेशल यूनिट दिप्लॉई की है भावरा पेट की पहाड़ी उपर पुलिस ने पुश्पा की कुछ कपड़े बरामत किये खून से लटपत शोर्ट पर मिले आठ गोलियों के निशान पुलिस के हाथों मुश्पा की हत्या की अफवाओं की वज़े से आप देख सकते हैं चित्तुर और तिरुपती के कई लागों में दंगे शुरू है कि इस वक्तर अदामया सखल पर मौजूर है और आप अपनी स्क्रीन्स पर देख सकते हैं कि किस तरह पुश्पा की समझ तक हजारों की दादा पुश्पा रहे हैं आठ गोलिया लगी है किसी भी इंसान का बच पाना नामुम्किन है पुलिस की पुश्पा को मारने की एक साज इस्की मेरे बेटी का हार्ड आप्रेशन भुवा उसका पैसा पुश्पा नहीं दिया अब ये ठीक है बेटी के सादि पुश्पा नहीं कर लाई सबहस्पा नहीं तुश्पा नहीं कर लाए ऱ्रे वो आमगरीब को खाना खिलाता था घॉ पुष्पा एलागू एक महीने के बाद भी दंगे जारी हैं कई इलाकों में अभी भी सेक्शन 144 लागू है कुछ लोगों का मानना है कि पुष्पा अब जिन्दा नहीं है अफवा ये भी है कि वो जैपैन, मलेशिया या चाइना में कहीं हो सकता है पुष्पा की बॉड़ी छुपा कर क्या पुलिस हमें गुम्रा कर रही है आखिर पुष्पा है कहां ब्रेकिंग निम्स जंगलों में लगाए गए वाइललाइफ सर्वलेंस कैमरा का वीडियो हमारे चानल ने अभी प्राप किया है ये कैमरा जो शेरों को मॉनिटर करते हैं उनकी फुटेज अब आप हमारे सिटी केबल स्क्रीन पर देख सकते हुँ काउन है रे ठीक से दिखाई नहीं दे रहा अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है लेकिन जब शेरी दो कदम पीछे ले तो समझो पुषपा आया है पुषपा का कुछ रही हुआ पुषपा सिंदा है नाना अबूल पुषपा का